तो गाइस यार नमस्कार, सत श्री अकाल, जय श्री राम। कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये जो आज का वीडियो है ये इस पर्पज़ से मैंने बनाया है कि आप लोग जान सकें जो घाघरा नदी के किनारे रहने वाले लोग हैं वो घाघरा नदी का जो ये कटान है, इस कटान को रोकते कैसे हैं। मतलब अपनी जो लगती है वो तो पूरी लगा लेते हैं कि हमको कैसे भी करके इसको रोकना है, लेकिन अभी क्या है कि अभी जो नदी है वो थोड़ी टूट गई है, मतलब कम हो गया है पानी। देखिए ये घर कितनी दूरी पर है और ये घर इधर जो पूरा ये है ये अभी तोड़ा गया है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जो कटान है वो अभी थोड़ा कम हो चुका है क्योंकि पानी कम हो गया है। यहाँ पर बच्चे खेल रहे हैं। यहाँ पर एक घर था, अभी कुछ दिन पहले ही तोड़ा गया, एक दो दिन पहले। और यहाँ पर देखिए छप्पर वगैरह ये सब रखे हुए हैं। और एक दादी अभी मिली थी तो वीडियो नहीं बनाने दे रही हैं, बोल रहे हैं कि हमारा घर नहीं आना चाहिए, नहीं तो मोबाइल। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर ये जो दो घर बने हैं ये कितनी दूरी पर है नदी से, बस थोड़ी ही दूर है। तो इन घर वालों को पता है कि नदी अभी कम हो गई है, अभी टूट गई है, लेकिन नदी में बाढ़ आएगी, आती है, मतलब टूट जाती है नदी में बाढ़ फिर से आ जाती है। तो यहाँ के जो लोग हैं उन लोगों ने क्या किया है, एक उपाय लगाया है, हर साल लगाते हैं, कामयाब भी हो जाता है, पर अब की बार कुछ ज़्यादा नया दिमाग लगाए हैं। तो चलिए आप लोगों को बता, तो यहाँ के लोगों ने किया क्या है, आप लोगों को ये बोरियाँ दिख रही होंगी, ये बच्चे देखिए बोरियों में ईंटें भर रहे हैं, टूटे फूटे और जो पूरे पूरे ईंट हैं वो सभी इन बोरियों में भर रहे हैं और बोरियों को सिल दे रहे हैं। और इन बोरियों को ही वो बांस का कुछ एक बनाए हैं, अभी आप लोगों को वीडियो में दिखाएंगे, वो समझ में नहीं आ रहा क्या है। उसी के बीच में इनको रख देते हैं, पहले उसको नदी में डुबा देते हैं और फिर जा जा करके ये एक एक उठा करके उसी से धर के उसी में पूरा सेट कर।
यहाँ पर जो अभी हम जिस गांव में गए थे उस गांव में हुआ क्या कि वहाँ पर दादी का घर गिर रहा था, तो मैं वीडियो बनाने लगा तो दादी ने इतना ज़्यादा डांट दिया मुझे, बोली फ़ोन वोन पूरा तोड़ देंगे, बोले कि इससे हमारी बेइज्जती होती है, समाज में हमारी कोई इज्जत नहीं रह जाती है, क्योंकि जो हमको जानने वाले लोग हैं हमारी वीडियो को देखते हैं और बुरा भला बोलते हैं, बहुत बुरा भला सोचते हैं। तो इसीलिए मैं वहाँ से चला भी आया और बनाने भी नहीं दिया उन्होंने वीडियो, बोली फ़ोन बंद करो, हमारा घर नहीं आना चाहिए और हमारे गांव का भी वीडियो मत बनाओ, नहीं तो फ़ोन वोन तोड़ देंगे। तो बताइए क्या कर सकते हैं फिर जब वो लोग बोल रहे हैं ऐसा ऐसा। तो
गाइस यार अभी मैं खड़ा हूँ बांध पर और मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था कि यहाँ पर जब नदी फुल हो जाती है तो लोग क्या करते हैं, इसी बांध पर अपना छप्पर, तिरपाल वगैरह ये सब जो भी होता है, ये देखिए कितने यहाँ पर कितने जितने भी ये थंभर लगे हुए हैं ना, पिलर टाइप, इन सब में जितने भी हैं इन सब पर छप्पर, तिरपाल, पन्नी जो भी है वो। तो दोस्तों यार अभी हम आ चुके हैं दूसरी लोकेशन पर और अब हम आपको बताएंगे कि यहाँ पर जो कटान है उस कटान को कैसे रोका जा रहा है। तो ये जो आप लोगों को ईंटें दिख रही होंगी और ये बोरियां दिख रही हैं पीली वाली, इन्हीं पीली वाली बोरियों में इन ईंटों को भर लिया जाता है और भरने के बाद पूरी ऊपर से सिल दी जाती हैं।
और सिलने के बाद इनको क्या किया जाता है, ये जितनी अभी ये देखिए, पहले आप ये ईंट देख लीजिए कितनी ज़्यादा ईंटें हैं और इतनी कम से कम बहुत यहाँ पर बहुत मतलब बोरियाँ भरी गई हैं, बहुत ज़्यादा। और ये पिलर रखे गए हैं वही सीमेंट वाले जो हमारे लोगों के खेत में लगते हैं ना, ताकि जिसमें हम तार बांधते हैं। और ये जो बांस टाइप आप लोगों को दिख रहा है, ये बांस का बना हुआ, इसी के बीच में वो जो ईंटें हैं उनको पूरा इनको नदी में डाल के फिर उन ईंटों को इसी में सेट कर दिया जाता है पूरी तरह से, ताकि कितनी भी तेज़ मतलब वो कटान लगे फिर भी वो क्या करेंगे, इसी में इसको अच्छे तरीके से फंसा दिया जाता है तो जो कटान होता है वो रुक जाता है। तो यहाँ पर जो
दोस्तों यार मैं खड़ा हूँ अभी इस बांध पर, और बांध के इस साइड में ये वाला जो एरिया है, ये इधर का पूरा जितना भी एरिया आता है ये पूरा नदी से भर जाता है। और इस खेत में भी धान लगे थे, वो धान पूरे के पूरे डूब गए हैं। और उसके बाद ये जो इस साइड में आता है, इस तरफ गांव है, तो इधर आराम से जो भी फसल करना है वो कर सकते हैं। उधर बाज़ार भी लगी है, तो अब चलिए चलते हैं बाज़ार को, और कुछ ख़रीदना होता है तो ख़रीद लेते हैं, नहीं तो फिर चलते हैं घर को। ठीक है, चलिए चलते हैं।
चैनल को सब्सक्राइब करो पहले, हाँ जल्दी करो। मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते हो, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं, इसे दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना, ठीक है।